नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Chartmojo के नई वीडियो में। और आज के दिन भी हमने एक काफ़ी अच्छी अपसाइड मूव देखी है। आज के दिन थोड़ा सा गैप अप खुले हम, थोड़ा सा नहीं, अगर हम अगर फर्स्ट टिक को बोलें तो फर्स्ट टिक में एक अच्छा market थोड़ा ऊपर हुआ, बट वो तुरंत करेक्ट हो गया पाँच minute, even in a minute, ठीक है, एक मिनट के अंदर ये चीज़ हमें करेक्ट होते हुए दिखाई दी। आ, और फिर एक अच्छी रैली आई, फिर वापस से Nifty के अंदर सेल ऑफ आया एंड then recovery. तो दोस्तों मैं डिटेल में अभी चार्ट इसलिए बता रहा हूँ because इससे एक स्ट्रेंथ का पता चलता है market के अंदर। अगर हम छोटे टाइम फ्रेम का चार्ट देखेंगे तो छोटे टाइम फ्रेम पे अटेम्प्ट हुआ ऊपर जाने का, तो इन द फर्स्ट मिनट वो तुरंत नीचे आया, उसके बाद पूरा रिकवर हुआ, देन फिर से शॉर्ट्स बने और फिर से रिकवर हुआ। तो इससे ये पता चल रहा है कि बुल्स जो हैं वो अभी भी इंटैक्ट हैं। जैसे ही बेयर्स ने market को नीचे लेके आने की कोशिश की, वापस से बाइंग पोजीशन बनी और market अपने हाई पे बंद हुआ। ओके, अभी दोस्तों यहाँ पे एक थोड़ा सा ये एक अब हैमर टाइप पैटर्न अगर आपने पढ़ा होगा तो इसको हम टॉप में अगर देखते हैं तो इसको हैंगिंग मैन बोलते हैं। बट अभी लोग ये गलती कर देते हैं कि हैंगिंग मैन दिखने के बाद आ, क्योंकि बुक में पढ़ा हुआ होता है कि हैंगिंग मैन आता है टॉप में, ठीक है, और टॉप पे हैंगिंग मैन आता है तो वहां से रिवर्सल हो सकता है। तो वो हमें जब देखना है जहां पे रेजिस्टेंस हो, ओके, और हैंगिंग मैन आ रहा हो तो एक रिवर्सल का मौका बनता है, या फिर हैंगिंग मैन बन गया है, ओके, उसके बाद उसका जो प्रीवियस डे का कैंडल का लो है वो ब्रीच करे तभी आपको कंफर्मेशन मिलेगा, ठीक है। तो लोग अधिकतर वो मिस्टेक कर देते हैं और ट्रेंड के अगेंस्ट चले जाते हैं। अब दोस्तों ट्रेंड जो है वो क्लियरली अपसाइड का बना हुआ है। हम इतने दिनों से आ, यही बोल रहे हैं कि डाउ को देख के अगर हम देखेंगे Nifty तो Nifty कम चल रहा था, बट आफ्टर द इलेक्शन अब अच्छी मूव आ गई है। आने वाले सेशन में जि, जिस तरीके से हमने कल डिस्कस किया था कि हाई निकलेगा सेम आज के कैंडल का हाई अगर निकालता है market, ठीक है, स्पेशली 20,875 इस लेवल के ऊपर अगर market जाता है तो मेरे हिसाब से एक बार 21,000 तक market टच करने का पूरा प्रयास करेगा। Okay, on the lower hand मेरे हिसाब से अगर इसके अंदर कोई डाउन साइड की कोई मूव कोई बनानी हो तो 20,500 से पहले हमें नहीं सोचना चाहिए। ओके, अगर थोड़ा बहुत नीचे जाता है तो हो सकता है वो साइडवेज हो जाए। हम डाउ का चार्ट देखेंगे, डाउ में अभी थोड़ा साइडवेज चल रहा है market वहां पे। ओके, सो यहाँ पे हो सकता है थोड़ा साइडवेज चले जाए, बट कोई मेजर डाउनफॉल जो आएगा वो 20,500 के बाद आएगा, जिसके अंदर एक बार के लिए 20,350 तक मैं लेवल एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। ओके, अब दोस्तों बात करते हैं Bank Nifty की। Bank Nifty आज भी बहुत अच्छा एक मोमेंटम में था, ओके, गैप मिला, फिर डेली चार्ट पे एक अच्छा बाइंग देखने मिला, ओके। और कल हम डिस्कस कर रहे थे कि ये रेजिस्टेंस है, ओके, ये भी रेजिस्टेंस है, लेकिन अगेन लोग ये मिस्टेक करते हैं कि ये इंटेंसिटी नहीं देखते, जिस फोर्स से रेजिस्टेंस टूटा है, गैप्स के साथ रेजिस्टेंस टूटा है, इससे क्लियरली ये पता चलता है कि अगर कोई करेक्शन भी आएगी Bank Nifty में तो मेरे हिसाब से ये जो लेवल है रेजिस्टेंस का 46,380 वाला, 46,400 हम गिन सकते हैं, यहाँ पे आके मार्केट एक बार साइडवेज कंसोलिडेशन कर लेगा अगर कोई करेक्शन आता है इन दी फॉरेन मार्केट या कोई भी न्यूज़ बनती है। अदरवाइज Bank Nifty काफ़ी अच्छा है, कल जैसे ही Bank Nifty का हाई निकलेगा तो फिर से एक अपसाइड की मूव बन जाएगी। डाउ की बात करें, ओके, तो डाउ साइडवेज में है। एक बार के लिए मैं Bank Nifty पे लेवल्स देख लेते हैं। अगर 47,200, ओके, 47,200 ब्रीच होता है तो डेफिनेटली 47,500 और उसके बाद 47,800, ये दो लेवल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऑन द लोअर एंड आप एक बार के लिए अगर आज का लो टूटता है Bank Nifty पे तो हो सकता है कि हम नियर अबाउट 46,400 के आसपास एक हॉल्ट ले लें, बट अगेन डाउन साइड के हिसाब से कोई मेजर डाउन साइड अगर हमें दिखेगी Bank Nifty में तो वो दिखेगी एक जो गैप बना था पॉलिटिकल रिजल्ट के बाद, उसके लेवल की ब्रीच होने के बाद ही हम सोचेंगे। तो 45,500 का लेवल इंपॉर्टेंट है Bank Nifty में, वो लेवल ब्रीच होने के बाद ही कोई डाउन साइड की मूव एक अच्छी कैच हो सकती है, अदरवाइज साइडवेज हो सकता है और उसके काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बन जाती है साइडवेज करेक्शन की। डाउ जैसे मैं बता रहा था, डाउ के अंदर कल पॉज था और पॉज के बाद आज भी थोड़ा साइडवेज में ही है डाउ, बहुत छोटी रेंज बनाया है डाउ ने, और अगर छोटी रेंज में ही कंसोलिडेट हो जाता है तो डाउ अगेन उसकी स्ट्रेंथ बताता है कि जो बेयर्स हैं वहाँ पे वो डाउ को नीचे नहीं लेके जा पा रहे। और ये कंसोलिडेशन होना, ओके, इट ऑब्वियस, क्योंकि हम काफ़ी नियर पहुँच गए हैं डाउ के ऑल टाइम हाई से, सो टाइम वाइज कंसोलिडेट होगा तो भी एज सच कोई इशू नहीं। अगर कोई बड़ा कट आएगा तभी हम कुछ रिव्यू करेंगे ऑन दी अप ट्रेंड। अभी अप ट्रेंड इंटैक्ट है। ब्रेंट की बात करें, ब्रेंट नीचे जा रहा है, ओके, ब्रेंट का एक्सपेक्टेशन है नियर अबाउट 72 टू 73 तक एक बार शायद टच कर जाए, ओके, क्योंकि काफ़ी वीकनेस है, लोअर लो लोअर हाई बन रहा है, ओके, और जो भी रिवर्सल है उसमें स्ट्रेंथ नहीं है ब्रेंट में। अगर मैं बॉन्ड यील्ड की बात करूँ तो ये भी वन वे नीचे जा रहा है, लोअर लो लोअर हाई बनाते हुए, और काफ़ी अच्छा ट्रेंड बना हुआ है, तो दोनों ही इंडिकेटर इंटैक्ट है। जो मेन एक है dollar index, okay, dollar index के अंदर एक बार रिवर्सल का भी अटेम्प्ट बन रहा है, बट बाकी इंडिकेटर देख के अगर डाउ साइडवेज कंसोलिडेट करता है टाइम वाइज या थोड़ा बहुत ऊपर ही जाता है कंसोलिडेट करते करते छोटे रेंज में, तो वापस से इसके अंदर एक डाउन साइड की मूव शायद बन जाए। ओके, सो ओवरऑल बायस हमारा पॉजिटिव ही रहेगा। और कल के सेशन में हमने कुछ काउंटर पे चार्ट स्टडी की थी, उस पर सबसे पहले फेडरल बैंक है। फेडरल बैंक के अंदर इनवर्स एच एन एस मिला देखने, उसका एक ब्रेकआउट मिला आज, ओके, और ट्रिगर भी हुए। हम कुछ एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इसके अंदर मूव बनेगी, डेफिनेटली इंट्राडे में बनी बट स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग नहीं मिली। इसको हम बोलते हैं स्पिनिंग टॉप कैंडल। ओके, आज की जो कैंडल बनी है इसको स्पिनिंग टॉप कैंडल बोलते हैं, मतलब थोड़ा इनडिसाइसिव था, बेयर्स ने ऊपर से सेलिंग की, बुल्स ने नीचे से बाइंग की। ओके, अब दोस्तों इस सिनेरियो में हमने देखा है काफ़ी लोग नए जुड़ते हैं हमारे वीडियो के साथ, तो आप अगर वीडियो देखोगे तो ब्रेकआउट काउंटर के साथ ऐसा होता है कि ब्रेकआउट लेवल टूटने के बाद थोड़ा सा वो sideways candle, doji candle, spinning top candle, okay, इस तरीके से बना सकता है। बट ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी अभी अच्छा है, ब्रेकआउट भी मिल गया है हमें। आने वाले सेशन में 160 के ऊपर निकलेगा तो फिर से ही अपनी अपमूव कंटिन्यू करेगा। आईआरसीटीसी इसने अपना जस्ट फाइव मिनट में जैसे ही मार्केट खुला जस्ट टिक करके वापस नीचे आ गया ब्रेकआउट लेवल के बाद, बट इसके अंदर भी थोड़ी सेलिंग हमें ज़्यादा देखने मिली। ओके, ओवरऑल जैसे ब्रेकआउट के अंदर डोजी टाइप कैंडल बनती है, इस काउंटर के अंदर थोड़ी सी सेलिंग हमें ज़्यादा देखने मिली, but still inverse H N S pattern almost intact है। ओके, क्योंकि यहाँ पे एक ओवरहेड रेजिस्टेंस था इसलिए लेवल हमारे थोड़े ऊपर ही थे, लेकिन उस लेवल को टच करके यहाँ पे फिर नीचे आया। ओके, बट हम इसको रिस्पेक्ट करेंगे। ओके, और ये पैटर्न फेल जब हो जाएगा जब इसके अंदर 690 के नीचे क्लोजिंग मिलेगी। ओके, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अगला एक काउंटर देख रहे थे बोरोसिल रिन्यूएबल, इसके अंदर ट्रिगर प्राइस नहीं आए। ओके, और इसके अंदर भी एक इनवर्स एच एन एस पैटर्न बना हुआ था। आईसीआईसीआई सिक्योरिटी इसके अंदर कप एंड हैंडल का अच्छा ब्रेकआउट आज हमें देखने मिला। ओके, अब इसके अंदर कल फॉलो अप बाइंग आ जाएगी तो एक फर्दर अप मूव कंटिन्यू होनी चाहिए। तो काफ़ी अच्छा ये ब्रेकआउट मिला। अब अब देखो दोस्तों, काफ़ी सारे जो काउंटर है पीएसयू वाले, पावर वाले, हमने काफ़ी सारे पहले ही चार्ट स्टडी कर ली थी, पावर वाले काउंटर अच्छे चल रहे हैं। ओके, आज के सेशन में अडानी ग्रुप के अंदर काफ़ी एक अच्छी अपसाइड की मूव बनी थी, न्यूज़ फ्लो भी काफ़ी अच्छे आ रहे थे कंपनी के अंदर, सारी ग्रुप कंपनी के अंदर, बट क्योंकि कैंडल काफ़ी बड़ी बन चुकी है तो उसके अंदर कोई एक अच्छा प्ले शायद नहीं मिल पाएगा। ओके, बट एक अच्छी ट्रेंड वाली मूव मिल जाएगी, उसमें एक रिवर्स, एक छोटा सा पुल बैक मिल जाए तो एक एंट्री के अच्छे उसके अंदर आसार मिल जाएंगे। अब मैंने इसीलिए थोड़े जो काउंटर नहीं चले हैं उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं अभी हम, जो है वेदांता। वेदांता की अगर बात करें तो इनवर्स एच एन एस पैटर्न इसके अंदर बनता हुआ दिखाई दे रहा है हमें। अब इनवर्स एच एन एस के अंदर हम देख सकते हैं लेफ्ट शोल्डर, ओके, हेड और राइट शोल्डर, ओके। इसका ब्रेकआउट जो है दोस्तों वो थोड़ा सा ऊपर हमें देखने मिलेगा, ओके, जो कि आएगा आपको 246 के लेवल पे। 250 एक साइकोलॉजिकल हर्डल बन सकता है, बट अगर 250 निकलता है फिर डेफिनेटली ये जो गैप बना है यहाँ पे, मेरे हिसाब से एक बार अटेम्प्ट बन सकता है गैप फिल होने का। नेक्स्ट जो काउंटर निकल के आता है वो है IDFC first. IDFC first की बात करें, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, ओके, यहाँ पे हमें एक रेजिस्टेंस देखने मिलता है। उसके बाद जो 90 का लेवल था same as a support act करता है और वापस से ये लेवल एक रेजिस्टेंस एक्ट करता है। इसका मतलब ये लेवल काफ़ी एक इंपॉर्टेंट लेवल है कंट्रोल करने के लिए बुल्स या बेयर्स के लिए। अब हमें दिख रहा है कि बुल्स एक ट्राई कर रहे हैं 90 के ऊपर क्लोजिंग देने की, ओके। सो मेरे हिसाब से आने वाले सेशन में आज के दिन का हाई अगर निकलता है तो डेफिनेटली इसके अंदर फर्दर अपसाइड बननी चाहिए। 90.75 का लेवल बनता है तो 90.75 अगर निकलेगा तो इसके अंदर एक कंफर्मेशन आएगी कि बुल्स फाइनली वापस से इस टेरिटरी में, अपसाइड की टेरिटरी में इसको ले जाना चाह रहे हैं, ओके। सो सेवेंटी पॉइंट, सॉरी, 90.75 लेवल पे हम ध्यान रखेंगे। अगला जो काउंटर आता है, दो कैश के जो हम चार्ट स्टडी करेंगे उसमें सबसे पहला है जिंदाल स्टेनलेस स्टील, ओके। अब अगर इस काउंटर की बात करें तो इसने काफ़ी अच्छी एक हायर है, हायर लो फॉर्मेशन में था, आप देख सकते हो, ओके, जिस हिसाब से इसके अंदर हायर हाई हायर लो बनी है, ओके, अप ट्रेंड जाते समय हम देख रहे हैं यहाँ पे this is the high, this is the low, higher high, okay, काफ़ी एक अच्छा फॉर्मेशन था, ओके। अब यहाँ पे आप देखोगे तो सीरीज बनती गई एंड देन एक हॉल्ट आ गया। अब इस हॉल्ट के अंदर हम देख सकते हैं ऑलमोस्ट दो ढाई महीने से साइडवेज में ये काउंटर ट्रेड कर रहा है, ओके, और अब इसने एक सी एन एच पैटर्न बना दिया है, कप एंड हैंडल, ओके, और हैंडल भी काफ़ी अच्छा एक फ्लैग टाइप हैंडल बना है। आने वाले सेशन में 545 लेवल का एक वेट होगा, अगर उस लेवल के ऊपर जाता है काउंटर तो डेफिनेटली एक बार के लिए अपसाइड इसके अंदर दिखाई देगी as per the C N H pattern, cup and handle pattern का जैसे ब्रेकआउट होता है उस हिसाब से इसके अंदर एक अपसाइड की मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा लास्ट जो है कैश काउंटर वो है Sun Pharma, okay, Sun Pharma advance research. अब अगर इसकी बात करें इसने एक फ्लैग पैटर्न बनाया है। अगेन हायर हाई हायर लो दिखता है चार्ट पे। अगर करंट पोल की बात करें तो मैंने पोल यहाँ पे ड्रॉ किया है, ये पोल है, उसके बाद बॉडी है। ओके, आने वाले सेशन में मेरे हिसाब से इस पैटर्न का ब्रेकआउट 287 लेवल के ऊपर मिलना चाहिए। ओके, सो ये दो काउंटर भी हम ध्यान रखेंगे कैश वाले। और ओवरऑल बायस जो रहेगा वो पॉजिटिव रहेगा। मार्केट को डाउ जिस हिसाब से ऊपर जा रहा है, Nifty जिस हिसाब से स्ट्रॉन्ग आज रिवर्सल दिया एक बार सेल ऑफ देखने के बाद, सो बायस डेफिनेटली पॉजिटिव रहेगा। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो डेफिनेटली लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करें। Till then take care, I will meet you in the next video.